अगर आप लोग बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से graduation pass किए हैं तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि graduation pass करने पर जो पचास हज़ार रुपया दिया जाता है वो किस डेट से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा। साथ में आप लोगों को फुल इन्फॉर्मेशन के साथ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। साथ में अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार देख रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि bihar graduation के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आता है, स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक पहुँचा दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट जानकारी दिया गया है जो आप लोगों को मैं बता दूं, सवा लाख छात्राओं को नहीं मिली प्रोत्साहन राशि। आप लोगों को बता दूं कि जो भी स्टूडेंट बिहार से किसी भी यूनिवर्सिटी से graduation सिर्फ पास है तो उन लोगों को सभी को पचास पचास हज़ार रुपया दिया जाता है बिहार सरकार की ओर से, जो कि अभी तक किसी को नहीं मिला है। आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर देख लीजिए, पिछले तीन सेशन से अभी तक किसी को स्कॉलरशिप नहीं दिया गया है। यहाँ पर देख लीजिए, जो स्टूडेंट 2015 से 18 सेशन, 2016 से 19 सेशन, चाहे 17 से 20 है या 18 से 21, उन सभी छात्र छात्राओं को अभी तक पचास पचास हज़ार रुपया का स्कॉलरशिप नहीं दिया गया है। तो आप लोगों को बता दूं कि कब से इसका ऑनलाइन आवेदन डेट होगा। तो आप लोगों को बता दूं कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में पिछले तीन सेशनों का एक दशमलव दो पाँच लाख छात्र छात्राओं को तीन सौ बारह दशमलव पचास करोड़ रुपया से अधिक की राशि अभी तक नहीं दिया गया है। तो आप लोगों को बता दूं कि अभी तक जो है स्कॉलरशिप नहीं दिया गया है। तो उससे पहले आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी बता दूं कि अगर आप लोग इसका लाभ लेना चाहते हैं तो सबसे सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि आपके पास एक अनमैरिड सर्टिफिकेट होना यानी अविवाहित सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप लोगों के पास अविवाहित सर्टिफिकेट नहीं है तो सबसे पहले आप लोगों को अविवाहित सर्टिफिकेट बना लेना है। अगर आप लोगों के पास अगर आप लोगों से नहीं बनाने आता है तो आप लोग इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, जिस पर आप लोगों को एक नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगा, जिसमें कि आप लोगों को मैं बताऊंगा किस प्रकार आप लोगों को अनमैरिड सर्टिफिकेट या अविवाहित सर्टिफिकेट बनाया जाता है। अगर आप लोगों के पास अविवाहित सर्टिफिकेट होगा तभी आप लोगों को स्कॉलरशिप दिया जाएगा। तो अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार देख रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे अपडेट आएगा तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक बता दिया जाएगा। तो आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन डेट कब से है तो उससे पहले आप लोगों को बता दूं कि किस वेबसाइट के द्वारा आप लोगों को ऑनलाइन होगा। तो चलिए आप लोगों को बताने वाला हूँ कि न्यू वेबसाइट एक जारी किया गया है। पहले ये ई कल्याण के द्वारा आप लोगों को ऑनलाइन होता था, लेकिन अब उसे चेंज करके education bihar dot gov in के द्वारा आप लोगों को ऑनलाइन होगा। जैसे कि आप लोगों को बता दूं कि इसका ऑनलाइन आवेदन जो पहले जो बिहार ई कल्याण प्रोत्साहन राशि 2022 के द्वारा आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन होता था, जो कि उसमें स्कॉलरशिप देने में बहुत लेट होता था, लेकिन अब इसे चेंज करके new website education bihar dot gov dot in के द्वारा आप लोगों को ऑनलाइन स्कॉलरशिप दिया जाएगा, जो कि आप लोगों को डीबीटी के द्वारा आप लोगों को अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। यानी आप लोगों को अकाउंट में आप लोगों को किस प्रकार आएगा तो आधार कार्ड के द्वारा आप लोगों को स्कॉलरशिप दिया जाएगा। अगर आप लोगों को graduation में फर्स्ट डिवीजन, सेकेंड डिवीजन तथा थर्ड डिवीजन कोई भी डिवीजन से अगर आप लोग सिर्फ graduation pass किए तो आप लोग इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो आप लोगों को फुल इन्फॉर्मेशन बता दिया। साथ में इस पीडीएफ के द्वारा इसमें बताया गया है कि आप लोगों को कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा। अगर आप लोगों को ये डॉक्यूमेंट चाहिए तो मेरे Telegram Group में जाकर आप लोग ये डॉक्यूमेंट खोज सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उससे पहले आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों का आधार कार्ड में कुछ भी गलती है तो आप लोगों को स्कॉलरशिप नहीं दिया जाएगा। अगर आप लोगों को जो भी स्टूडेंट के मार्कशीट पर नाम है, यानी टेंथ ट्वेल्थ graduation के मार्कशीट पर जो भी स्टूडेंट का नाम है वही आप लोगों के आधार कार्ड पर भी आप लोगों का नाम होना चाहिए। अगर आप लोगों को थोड़ा भी डिफरेंट है तो सबसे पहले आप लोगों को सुधार करा लेना है और आप लोगों को जाति आवासीय या इनकम सर्टिफिकेट सभी जो है आप लोगों को सबसे पहले बनवा कर करेंट में रखना है। उसके बाद आप लोगों को पास ट्वेल्थ का मार्कशीट भी होना चाहिए, साथ में मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और उसके बाद आप लोगों को बता दूं कि स्टूडेंट के फादर जी का भी नाम सही होना चाहिए। साथ में आप लोगों को बता दूं कि आपके आधार कार्ड पर भी आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ सही सही होना चाहिए। साथ में आप लोगों को बैंक पासबुक भी होना चाहिए आप ही के नाम से। साथ में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन नंबर लगेगा, साथ में graduation के मार्कशीट भी आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा। साथ में आप लोगों को जाति आवासीय आय, उसके बाद आप लोगों को एक पासपोर्ट साइज फोटो भी दिया जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट का सिग्नेचर भी लगेगा, साथ में आप लोगों को अनमैरिज सर्टिफिकेट भी लगेगा। तो आप लोगों को बता दूं कि ये सभी चीज़ आप लोगों को सबसे पहले बनवा कर रख लेना है। उसके बाद आप लोगों को बता दूं कि इसका ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को बता दूं कि दिसंबर के थर्ड वीक तक इसका ऑनलाइन आवेदन डेट स्टार्ट किया जाएगा। साथ में आप लोगों को एजुकेशन डिपार्टमेंट यानी bihar graduation scholarship के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक पहुंचा दिया जाएगा। इसलिए आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।